कल की डेट में यानिकी 17th of June को आपको एक चिप देखने को मिल थी Qualcomm Snapdragon की ओर से 6 Series में Qualcomm Snapdragon 690 जो कि एक 5G चिप थी और इसी के साथ Qualcomm ने पहली बार Qualcomm ने पहली बार 6 Series में एक अपनी 5G चिप डाल दिये और जिसके साथ इस तरह के Gases भी लगाए जा रहे हैं कि वो सकते हैं कि आने वाले समय में आपको 10-12000 की रेंज में 5G फोन आपको देखने को में तो यहाँ पर आज मैं इस चिप का एक बार कमपैरेजन करने वाला हूँ हाला कि फैर नहीं होगा फिर भी यहाँ पर देखते हैं कि कितना दम है यहाँ पर इसका कमपैरेजन करेंगे मीडिया टेक की डेमेस्टी 820 से जो कि आप सब भी जानते हैं कि मीडिया टेक की और से आने वाली एंट्री लेवल की 5G चिप के लिए यहाँ पर इसका नाम आता है तो यहाँ पर आज का कमपैरेजन काफी तदा इंट्रस्टिंग होने वाला है और देखते हैं कि क्या स्नाप ड्रागन की 595G मीडिया टेक की डेमेस्टी 820 की तरह एक दमदार चिप है या नहीं तो इस वीडियो का आगे बढ़ने से पहले लाइक कर दीजिए और अगर आप चलने पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लिजिए चलिए इस इंट्रस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं तो शुरुआत करते हैं स्नाप ड्रागन की 690 5G के साथ तो चलिए शुरुआत करते हैं स्नाप ड्रागन 690 5G के साथ और यहां पर सबसे पहले फोकस आपको देखने को मिलता है वो है मिड रेंज के 5G स्मार्टफोन को लेगे 5G टेक्नॉलजी के अगर हम बात करते हैं सब 6 GHz बैंड का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है इसके लावा अगर हम बात करते हैं मिड ड्रेंज के 5G स्मार्टफोन को देखते विलाई गई गई चिप है 5G टेकनॉलजी यहां पर आपको सब 6 GHz बैंड का सपोर्ट देती है इसके लावा यहां पर हम बात करते हैं लांच डेट और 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 और्केटेक्चर की तो यहां पर एक 8NM फाबरिकेशन पे बेस्ट SOC है जो कि एक OCTACORE प्रोसेसर है और 64 बैट और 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 यहां पर यहां पर आपको 8NM वसे 7 अन देखने को मिलता है और जेनरली यह NM जो होता है वो सेमी कंडेक्टर का साइज होता है जो कि आपकी SOC के अंदर यूज होते हैं यह NM जितना दा चोटा होगा आपकी SOC उतनी ज़्यादा बेहतर होगी Energy Efficiency के मामले में और थोड़ा बहुत performance में भी असर पड़ेगा यहाँ पर इस मामले में आपको Dimensity की A20 थोड़ी सी बेटर देखने को मिलती है इसके लाव Snapdragon 695G में अगर हम CPU याने की Central Processing Unit की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको Dual Crystal Architecture देखने को मिलता है 2 इंटो 6 का Arrayment देखने को मिलता है जहाँ पर performance के लिए 2 कोर आपको Cortex A77 वाली देखने को मिलती है जो कि Max up to 2 GHz स्पीड तक करन करती है इसके लाव बागी की 6 कोर आपको Cortex A55 वाली देखने को मिलती है जो कि Efficiency वाली कोर है और यहाँ पर Max Clock Speed या Base Clock Speed up to 1.7 GHz पर रन करती है जबकि Medial Demensity A20 में CPU के Architecture की बात करते है तो यहाँ पर आपको 4x4 Dual Cluster देखने को मिलता है 4x4 वाले arrangement में आपको पहली 4 कोर आपको performance के लिए Cortex A76 वाली देखने को मिलती है जो कि Max Clock Speed 2.6 GHz तकरन करती है और बागी की 4 कोर आपको Cortex A55 वाली देखने को मिलती है जो कि Efficiency वाली है और यहाँ पर Base Clock Speed 2.0 GHz अब अगर इन दोनों के बीच में comparison करते हैं तो इसमें कोई doubt आपको नहीं होना चाहिए कि Demensity A20 यहाँ पर आपको बेटर देखने को मिलती है हाला कि यहाँ पर आपको जो performance वाली कोर है वो latest नहीं देखने को मिल नहीं है वो एक वर्जिन पुराना देखने को मिल ला है बड़ यहाँ पर हमें ध्यान रखना चाहिए कि यहाँ पर आपको चार-चार performance वाली कोर्स देखने को मिल लाई है और साथ में आपको यहाँ पर Clock Speed भी ज़्यादा देखने को मिलती है और यहाँ पर जो Max Frequency है वो 825 MHz की देखने को मिलती है जबकि Mediatic Dimensity 820 में GPU याने की Graphical Processing Unit की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको Malika G57 देखने को मिलता है MC5 याने की 5 course तो यहाँ पर अगर हम दोनों के भीश में comparison करते हैं तो Max के बारे में को sure नहीं हूँ मुझे लगता है कि दोनों अच्छे हैं और यहाँ पर आगे पीछे कुछ होता है तो मुझे लगता है कि Adreno 619 यहाँ पर थोड़ा सा बेटर देखने को मिलेगा बागी इसके बारे में आपको क्या कहना है आप comment section में मुझे बता सकते हैं बात करते हैं यहाँ पे snap ring 695G में modem की यहाँ पे 5G modem सभी को पता है Qualcomm का in-house X51 modem यहाँ पे use होता है अगर हम 5G में download और upload की speed की बात करते हैं तो यहाँ पे maximum download speed आपको 5G में 2.5 GB per second तक की देखने को मिलती है जब की maximum upload speed आपको 660 MB per second की देखने को मिलती है इसके लागर हम demonstrate 825G की speed की बात करते हैं तो सबसे लिए बता है यहाँ पे आपको जो Qualcomm X52 modem देखने को मिलता है जो की Qualcomm का in-house modem है और यहाँ पे download की speed जो max आपको देखने को मिलती है वो है 3.5 GB per second की और upload की जो max speed आपको देखने को मिलती है वो है 1.25 GB per second की इसके लागर हम दोनों के LTE speed का comparison करते हैं तो दोनों में same देखने को मिलता है maximum download speed आपको 12 minute MB per second की और maximum upload speed आपको 210 MB per second की देखने को मिलती है अब हम बात करते हैं यहाँ पे camera की support की तो दोनों में आपको अच्छा camera का support देखने को मिलता है Snapdragon 695G की बात करते हैं तो dual में आपको 16 MP plus 16 MP का support देखने को मिलता है जबकि single में आपको maximum 32 MP तक का support देखने को मिलता है और यहाँ पे यह arrangement आपको MFNR plus ZDESOL की support की साथ देखने को मिलता है with 30 frames per second इसके लोग अगर medium density A20 बात करते हैं camera की support की तो यहाँ पे थोड़ा सा better camera का support देखने को मिलता है डूल में 32 MP plus 16 MP का जबकि single में maximum 80 MP का support आपको देखने को मिलता है तो यहाँ पे इसमें कोई डाउट नहीं है कि medium density A20 camera की section में win करता है इसके लाव अगर हम बात करते हैं video capture की support की तो callcom snapdragon 695G जो है वहाँ पे आप 4K वाले video capture कर पाऊगे और maximum film per second जो आपको support देखने को मिलता है वो 30 fps का इसके लाव slow motion की बात करते हैं तो 720p वाले video यानि HD plus वाले जो video होते हैं वो आप 240 fps पे यहाँ पे ले पाऊगे medium density A20 बात करते हैं तो यहाँ भी आप 4K video capture कर सकते हूँ इसके लाव अगर हम बात करते हैं आगे display में support की तो callcom snapdragon 695 जी जो है वो आपको maximum full HD plus का support देता है display में अच्छी बात यह कि यहाँ पे आपको 120 hertz का device में refresh rate देखने को मिलता है और यह आपको on device की बात कर रहा हूँ जबकि external की बात करता हूँ तो maximum 2 के तक का support देखने को मिलता है 60 hertz पे इसके लाव मेडियरिक डामिस्टी 820 की बात करते है तो यहाँ भी आपको full HD plus का support देखने को मिलता है और यहाँ पे जो max frequency है वो है 1866 MHz की जबकि मेडियरिक डामिस्टी 820 की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको same RAM type देखने को मिलता है LPDDR4X और यहाँ पे capacity थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलता है अब टो 16 GB तक की इसके लावा यहाँ जो max frequency आपको देखने को मिलता है व यहाँ पे UFS का up to 3.0 तक का support देखने को मिलता है और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं fast charging की तो Qualcomm Snapdragon 695G Qualcomm Quick Charge 4 Plus के support के साथ आता है जबकि मेडियरिक डामिस्टी 820 में भी आपको fast charging के support मिलता है और जो technology यहाँ पे यूज होती है वो है Mediatek की pump express इसके अलावा यहाँ अगर हम 20 की बात करते हैं तो यहाँ Bluetooth में 5.1, Wi-Fi में 5 और Hyper Engine Gaming Technology का support यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इसके लगा अगर हम बात करते हैं यहाँ पे N22 score की तो Qualcomm Snapdragon 695G का N22 score अभी अन्वील नहीं हुआ है और यहाँ पे जैसे आपको पता चले तो मुझे comment section में बता देजएगा आ यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 765G के score से भी जादा है तो यहाँ पे आपको भारी वरकम score देखने को मिलता है तो गाईज यह दो था इन दोनों के बीच में detailed comparison और हर aspect में मैंने comparison किया I hope कि आपको useful लगा होगा अब मैं बताता हूँ अपना conclusion क्या निकला तो यहाँ पे आपको लगबग सारी सेग्मेंट में देखने को मिलता है कि Mediatek की देमिस्टी 820 वो अभी भी Qualcomm Snapdragon 595G चिप से थोड़ी सी बेटर आपको देखने को मिल लगए है चाया वो आप GPU की बात कर लिए या फिर आप CPU की बात कर लिए एक दमदार CPU आपको देखने को मिलता है इंटरनेट की speed की बात कर ल नए हैं तो सब्सक्राइब भी किजिएगा चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गड़ाए